नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। सभी को गुड इवनिंग है, वंदे मातरम, जय हिंद। उम्मीद करता हूं कि आप लोग एकदम स्वस्थ, मस्त और अपने मोबाइल की स्क्रीन पर व्यस्त होंगे। डियर, बात करेंगे बीएड पात्रता विवाद को लेकर के आखिर क्या कुछ चल रहा है माननीय सुप्रीम कोर्ट में, ऑर्डर कब तक आएगा, किसके फेवर में आएगा, बीएड के साथ ही क्या कुछ करें आखिर अभी, और फैसला कब तक जो इसका रिलीज होने के चांसेज है माननीय सुप्रीम कोर्ट से वो कब तक हो पाएगा। एनसीटी पर जो सबसे बड़ा निशान है, आखिर एनसीटी अपने गजट को बचाने में कामयाब हो पाती है या नहीं, चूंकि जो एनसीटी है वो सबसे बड़ी रेगुलेटरी बॉडी है। पूरी तरीके से बात करेंगे, अभी एक नया मामला आया है उससे भी आपको रूबरू करवाएंगे। मामला जयपुर राजस्थान का है। डियर, पूरे वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, एक एक डाउट क्लियर करेंगे। आपको बता दें ये मामला पात्रता विवाद का जो मामला है पूरी तरीके से ऑर्डर इसका रिजर्व है। लिखित आर्गुमेंट सभी पक्षों ने अपने अपने एसएलपीया काउंटर फाइल कर दी है, पूरी तरीके से ऑर्डर रिजर्व है, कभी भी इसका ऑर्डर रिलीज किया जा सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। उम्मीदें यही है कि फरवरी का जो माह होगा, फरवरी का, उसमें हर हालत में इसका ऑर्डर रिलीज हो जाएगा। जैसा कि देवेश शर्मा जी के ट्विटर अकाउंट से भी यह जानकारी दी गई है कि 10 फरवरी तक इसको ऑर्डर आ सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। लेकिन अब इसमें जो हमारे बीएड के साथी हैं उनके बार-बार कमेंट्स आ रहे हैं कि सर क्या हम सुपर टेट की तैयारी करें या ना करें। मैं उन्हें बता दूं पूरी तरीके से वो शिक्षक भर्ती यानी कि सुपर टेट की तैयारी करते रहें, क्योंकि अभी किसी भी प्रकार का ऐसा कोई निर्णय नहीं आया जिससे बीएड साथियों के अगेंस्ट में कोई बात आई हो। मैं आपको बता दूं जैसा कि एनसीटी है, एनसीटी बड़ी रेगुलेटरी बॉडी है, उसको बड़े-बड़े नियम और कानून बनाने का जो अधिकार है वो पूरी तरीके से इलीगल है, लीगल है। लेकिन जैसे आपने देखा था जयपुर का जो मैटर था डियर, जयपुर में अभी कुछ साथी ऐसे थे 2017 के जो टेट पास थे, उन्होंने आवेदन के लिए पूछा था तो तुरंत एनसीटी ने यह कह दिया था कि जब हमने अब यूपी टेट हो या उसी, उसी के तर्ज में जितने भी स्टेटों में एक पात्रता परीक्षा चलती है उन सबको जब लाइफ टाइम कर दिया गया है तो 5 साल वाला जो बाउंडेशन है वो पूरी तरीके से खत्म है। यानी कि जो एनसीटी है वो बड़ी रेगुलेटरी बॉडी है और शिक्षा में जो भी परिवर्तन करना है वो एनसीटी कर सकती है। जैसा कि अभी आपने देखा था टेट के सर्टिफिकेट्स को उसने लाइफ टाइम करने का एक लेटर जारी किया था। तो आखिर जब उसने प्राथमिक में बीएड को 6 माह के ब्रिज कोर्स के बाद एलिजिबल किया है तो फिर वो सवाल के घेरे में आया, मामला राजस्थान पहुंचा और राजस्थान की जोधपुर डबल बेंच की हाईकोर्ट के द्वारा एनसीटी के 28 जून 2018 के गजट को रद्द किया गया था। रीट के एग्जाम में बीएड को कहीं ना कहीं एक धक्का लगा था, वहीं से मामला ये पनपा था और माननीय सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था। हालांकि राजस्थान की जयपुर बेंच के द्वारा पुनः एक बार 6 माह के जो ब्रिज कोर्स बीएड किए हुए छात्र हैं उनको पुनः कहीं ना कहीं लेवल 3 के एग्जाम में बैठने के लिए पूरी तरीके से पात्र कर दिया था जयपुर की खंडपीठ बेंच के द्वारा। लेकिन जो जोधपुर का डबल बेंच है उसने बीएड को जो है कहीं ना कहीं इलीगल मान लिया था प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। काफ़ी दिलचस्प मोड़ पर यह मामला है, पूरी तरीके से ऑर्डर रिजर्व है, लेकिन मैं एक ही बात कहूँगा कि बीएड के साथ ही पूरी तरीके से प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी करते रहें, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई ऐसा डिसीजन पर्टिकुलर एक तरफा ले ले पाना मुझे नहीं लगता कि थोड़ा सहज होगा, क्योंकि दोनों ही तरफ से भीड़ काफ़ी ज़्यादा है और जो अपने अपने तथ्य हैं, जो दावे हैं, पूरी तरीके से निश्चित रूप से वो स्पष्ट हैं। दोनों का जो अपना पक्ष है वो काफ़ी मजबूत है, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस ने बीएड को प्राथमिक में शामिल करने के लिए कहीं ना कहीं सरकार से और एनसीटी से अनुरोध किया था, उसका भी हलफनामा बीएड की तरफ से लगाया गया है। कई ऐसे राज्य हैं जो बीएड को प्राथमिक में चाहते हैं, चाहे पश्चिम बंगाल की बात कर ले, उत्तर प्रदेश की बात कर ले, कई ऐसे राज्य हैं जो बीएड के साथ कंधा से कंधा मिलाकर खड़े हैं। एक दो राज्य जरूर हैं जो बीएड के अगेंस्ट भी खड़े हैं, लेकिन चूंकि मामला पूरी तरीके से रिजर्व है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर फरवरी माह में कभी भी जारी हो सकता है, ऐसी आशाएं लगाई जा रही हैं, क्योंकि जो अन्य स्टेट हैं पूरी तरीके से उनकी शिक्षक भर्तियां प्रभावित हैं या हो भी रही हैं तो वो भी फाइनल कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार ही होना है उनको। चाहे मध्य प्रदेश की वर्ग थ्री की वैकेंसी की बात कर ली जाए या आप बिहार में बात कर लें या आप उत्तराखंड में बात कर लें, किसी भी राज्य की आप शिक्षक भर्ती को बात कर लीजिए, पूरी तरीके से वो सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट के अंतिम आदेश पर टिकी हुई है। नोटिफिकेशन में साफ साफ यही मेंशन करके वहाँ की हाई कोर्टें तुरंत ये कह देती हैं कि जो भी मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आएगा उसी के हिसाब से इस शिक्षक भर्ती को ट्रेंड किया जाएगा। तो बीएड साथियों के बराबर कमेंट आ रहे थे। देखिए, मैं आपको बीएड साथियों को पूरी तरीके से बता दूं कि वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी करते रहें। ऐसा नहीं है कि बीएड साथियों को पूरी तरीके से अपात्र कर दिया जाएगा माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। उनको जहां तक मेरा जो अंदेशा है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड को कहीं ना कहीं माननीय सुप्रीम कोर्ट शामिल रखेगा, क्योंकि एनसीटी के ऊपर यह मामला छोड़ा जाएगा तो एनसीटी निश्चित तौर पर बीएड के साथ खड़ी है। चूंकि जो मामला राजस्थान में डिफॉल्ट खाया है एनसीटी का, वो एनसीटी के गजट को रद्द किया गया था, ना कि बीएड साथियों को इलीगल किया गया है। एनसीटी का जो गजट है उसको बनाने में कुछ खामियां वहां की राजस्थान की हाईकोर्ट ने दिखाई है कि एनसीटी ने रूल को बनाने में कुछ जो नियम हैं उनको सही तरीके से फॉलो नहीं कराया स्टेप टू स्टेप, इसलिए उसके गजट को रद्द किया गया है। हो सकता है अगर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एनसीटी के गजट को पुनः रद्द कर दिया जाता है तो क्या होगा आगे भविष्य में बीएड के साथियों का। तो एनसीटी पुनः उस गजट को जो नए सिरे से जो खामियां रह गई हैं केंद्र सरकार की मदद से लेते हुए उस गजट को नए सिरे से विभिन्न राज्यों से एसएलपियां लेकर के नए गजट में पुनः बीएड को शामिल करा सकती है। तो बीएड के साथी कभी भी निराश ना हो, अपने प्राथमिक शिक्षक भर्ती की जो तैयारी है पूरी तरीके से करते रहें। आगे आने वाले निकट भविष्य में जैसे ही इसका ऑर्डर आएगा उस पर फिर बाद में बात की जाएगी, लेकिन अभी आप पूरी तरीके से तैयारी करते रहिए, क्योंकि आप प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए पूरी तरीके से पात्र हैं वर्तमान समय में। तो आपका जो ये अमूल्य समय है उसको प्राथमिक शिक्षक भर्ती में लगाइए, ना कि इधर उधर के वीडियोज में आप लगाइए। हमारे चैनल पर भी निरंतर कहीं ना कहीं केबीएस, सुपर टेट और यूपी टेट के जो विभिन्न वीडियोज हैं वो प्रतिदिन दो से चार अपलोड हो रहे हैं, तो आप लोग उन वीडियो को विजिट कर सकते हैं और अपनी जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी है उसको कहीं ना कहीं और स्ट्रांग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। कोई सवाल रह गया है कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, जैसे ही कोई महत्वपूर्ण अपडेट आएगी जरूर मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें शिक्षक भर्ती की तैयारी के लिए निरंतर वीडियो अपलोड हो रहे हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.